Hello everyone, welcome to my channel. Guys, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। तो आज जो हम रीडिंग करेंगे गाइस, आपके पर्सन की current feeling को लेकर है। इस वक्त आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, चलिए देख लेते हैं। ऑल साइंस के लिए रीडिंग है गाइस, मैरिड अनमैरिड कोई भी देख सकते हैं, मेल फीमेल कोई भी देख सकते हैं। टाइमलेस रीडिंग होने वाली है, जनरल और कलेक्टिव रीडिंग है, जितनी रेजोनेट करे उतनी रखिएगा। तो चलिए अपने पर्सन पर फोकस कीजिए। तो ऐसा है गाइस कि जो आपके पर्सन है वो बहुत ज़्यादा परेशान दिखाई देते हैं, वो इसलिए कि इनकी लाइफ में चीज़ें वैसी नहीं हो रही जैसा ये चाहते हैं। सब कुछ उल्टा हो रहा है, कुछ भी इनके हिसाब से नहीं चल रहा और ऐसा है कि ये बहुत ज़्यादा सैड भी हैं। और सैड इसलिए हैं क्योंकि आपसे इनकी बात नहीं हो पा रही है। अभी जब ये परेशान हैं, इनको सहारे की ज़रूरत है, इनको आपके साथ की ज़रूरत महसूस हो रही है, तो ये आपसे बात नहीं कर पा रहे हैं, आपसे दूर हो गए हैं, इस वजह से ये सैड दिखाई देते हैं। और अभी ऐसा भी है गाइस कि ये इंसान आपको कोई ऑफ़र देना चाहते हैं, आपसे मिलना तो चाहते ही हैं, बात तो करना ही चाहते हैं, कोई ऑफ़र भी आपको देना चाहते हैं, ऐसा भी है। आपके लिए भी आपके पर्सन बहुत ज़्यादा इमोशनल दिखाई देते हैं। और आप में से बहुत से लोग ऐसे भी हैं गाइस कि जिनके पर्सन ने आपके साथ चीटिंग भी की है, ऐसा भी है। बहुत से लोगों के साथ ऐसा हुआ है कि आपके पर्सन ने आपको चीट किया है, वो किसी ना किसी वजह से आपको छोड़कर गए हैं। और देखिए ऐसा भी हो सकता है ये थर्ड पार्टी की तरफ बढ़े हैं और ये इन्होंने कुछ बताया भी नहीं आपको, अचानक ही सब कुछ हुआ है और ये आपको धोखा तो दिए ही हैं। और ऐसा है कि उस समय इनका ये था कि अपने बारे में ये ज़्यादा सोच रहे थे, इनको अपनी खुशी का ज़्यादा ध्यान था, इन्होंने आपके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचा है। और ये थर्ड पार्टी की तरफ बढ़े हैं कुछ के पर्सन तो, और कुछ के पर्सन ऐसा है कि करियर को लेकर बहुत ज़्यादा उस समय सोच रहे थे और उन्हों उनको यही सही लगा कि आपसे अलग हो जाने के बाद ही वो अपने आ, काम पर ध्यान दे पाएंगे, अपने करियर पर वो फोकस कर पाएंगे, इसलिए उन्होंने आपसे अलग हो जाने का फैसला किया। लेकिन कुछ के पर्सन का वही है कि वो किसी तीसरे इंसान की तरफ बढ़ गए। अब थर्ड पार्टी यहाँ पर उनकी फैमिली भी हो सकती है या फिर उनके अदर कोई रोमांटिक पार्टनर, या फिर वो किसी और के साथ पहले से ही मैरिड थे, किसी और के हस्बैंड या वाइफ थे, तो ये उन्हीं की तरफ वापस चले गए। तो किसी भी तरह से धोखा तो आपको मिला है। आपने तो यही सोचा था कि इंसान आपका साथ देंगे फ्यूचर में भी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। और बहुत सारे वादे भी इन्होंने किए, लेकिन कोई भी वादे इन्होंने निभाए नहीं, तो झूठे वादे भी इन्होंने किए हैं। और देखिए ऐसा है, झूठ भी ये बोलते रहे, आपसे बातें भी छुपाते रहे और आखिर में वही हुआ कि आपको चीट करके गए हैं। जब ये आपके साथ रिश्ते में आए तब तो सब कुछ सही चल रहा था, दोनों एक दूसरे को प्यार दे रहे थे, समझ रहे थे और आपने ये सोचा भी नहीं था कि कभी ये इंसान आपको धोखा भी देंगे। और अचानक ही चीज़ें बदली हैं और ये आपको धोखा देकर अपनी लाइफ में आगे बढ़ गए और आपका साथ इन्होंने छोड़ा है।
और आपके पर्सन ने हो सकता है अचानक ही आपको ब्लॉक भी कर दिया, कोई लड़ाई झगड़े नहीं हुए, कोई बात नहीं हुई थी, फिर भी उन्होंने अचानक ही आपको ब्लॉक कर दिया। सब कुछ सही चल रहा था और इन्होंने आपका नंबर ब्लॉक कर दिया, कह दीजिए तो आपको सोशल मीडिया से ब्लॉक कर दिया और बिल्कुल आपसे अलग हो गए। आप समझ भी नहीं पा रहे थे कि कोई बात ही नहीं हुई, कोई झगड़े नहीं हुए, आपने कुछ नहीं कहा, उन्होंने भी कुछ नहीं कहा, सब कुछ सही चल रहा था, फिर ये इंसान अचानक से ब्लॉक करके कहाँ चला गया। तो ऐसा भी हुआ है कुछ लोगों के साथ। और आपका ऐसा है गाइस, आज भी आप इस इंसान से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, आज भी आप इनको मिस करते हैं, आज भी आप चाहते हैं कि सब सही हो जाए और आप दोनों फिर से एक हो जाएं। लेकिन देखिए, अब आप अपनी तरफ से कोई प्रयास करना नहीं चाहते। अब आपने खुद को ऐसा है कि रोक कर रखा हुआ है। अब आपने सोच लिया कि अपनी तरफ से इनको कॉल मैसेज नहीं करना, इनको किसी तरह से समझाने का कोई प्रयास नहीं करना है, क्योंकि आपने सब कुछ करके देखा और कुछ भी सही आप नहीं कर पाए। तो आपने सोच लिया कि बस अब बहुत हुआ, अब ऐसा है कि अपना समय बर्बाद नहीं करना या अब किसी भी तरह से इनके पीछे नहीं भागना है। वही समय आप खुद के लिए लगाना चाहते हैं, अपने आप से आप, आप ऐसा है कि प्यार करना चाहते हैं, सेल्फ love आप करना चाहते हैं, अपने काम पर आप ध्यान देना चाहते हैं। और आपने यही सोचा है कि अगर उस इंसान को आपकी तरफ बढ़ना है तो वो खुद प्रयास करें, वो खुद आपके सामने झुकेंगे, वो आप वो गलती करके गए हैं तो उनको माफ़ी भी मांगनी होगी और वो आपकी तरफ बढ़ें। अब आप अपनी तरफ से कोई प्रयास नहीं करना चाहते। और ये परिवर्तन जो आप में आया है वो इसी वजह से आया है क्योंकि इस इंसान का रवैया आपके साथ सही नहीं रहा है। जो कुछ हुआ इन्हीं की वजह से हुआ, रिश्ते में जो परेशानी आई इन्हीं की वजह से आई, आपके समझाने के बावजूद भी ये इंसान समझे नहीं और इसीलिए अब आपने अपने आप में बदलाव लाया है। और आपके पर्सन को भी लगता है गाइस कि अब आप, आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुके हैं, अब आपको इनकी फ़िक्र नहीं है, अब आप इनकी परवाह नहीं करते। और ऐसा है कि आपकी लाइफ में ये भी हो सकता है कि कोई नया इंसान आ गया है, इसकी वजह से आप ऐसा करते हैं। तो ये सारी बातें अभी आपके पर्सन के दिमाग में चल रही हैं। और इनको ये भी लगता है गाइस कि अगर ये अभी आपकी तरफ बढ़ना चाहेंगे तो अब आप इन पर ध्यान भी नहीं देंगे, अब आप इनको ऐसा हो सकता है रिजेक्ट कर दें। और आप में से कुछ लोग ऐसे भी हैं गाइस जो चाहते हैं कि वो इंसान आपकी लाइफ में वापस आ जाएं, जो आपके एक्स हैं वो वापस आ जाएं, लेकिन आपके पर्सन को यही लगता है कि आप उन्हें रिजेक्ट कर दोगे। और आप में से कुछ लोग तो आज भी चाहते हैं उस इंसान के साथ रिश्ता ठीक करना, और कुछ लोग ऐसे हैं जो अब किसी नए पर्सन को अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट कर रहे हैं और नए इंसान के साथ अब अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं। और पास्ट में ऐसा हुआ गाइस कि आप इनकी ज़रूरत से ज़्यादा केयर करते थे, इनका बहुत ज़्यादा ख्याल रखते थे, इनको खुश रखना चाहते थे, इनको प्यार देते रहते थे और बदले में आपको कुछ भी नहीं मिलता था। कह दीजिए ये इंसान ऐसा था कि आपको आ, इतना आपके लिए सीरियस नहीं थे वो। उनको लगता था कि आप इनसे प्यार करते हैं इसलिए ये सब करते रहते हैं, और उनको तो ऐसा है कि आप ज़रूरी नहीं हैं, आप उनकी लाइफ में रहें तो ठीक, ना रहें तो ठीक, ऐसा इस इंसान के दिमाग में बात रहती थी। इसीलिए ना कभी ये इन्होंने फ्यूचर की कोई प्लानिंग की, ना ही उन्होंने कभी आपके लिए वो कभी सीरियस भी नहीं हुए। बस उनको यही था कि जैसा चल रहा है चलने दो, जब फ़ायदा आपसे मिलता है ले लो, और बस बाद में देखा जाएगा। फ्यूचर व्यूचर के बारे में ये ज़्यादा सोचते ना, कभी इन्होंने सोचा ही नहीं, ज़्यादा की बात ही नहीं है तो सोचते ही नहीं थे। इनका बस यही था कि वो तुरंत का सोच रहे थे, जैसा चल रहा था वैसा चलने दो, ऐसा था इनका। लेकिन जब आपसे ये अलग हुए हैं तब इनको अकल आई है। अब ऐसा है कि अभी आपके लिए सीरियस दिखाई देते हैं। अब ऐसा हो गया है कि इनको किसी भी तरह आपकी लाइफ में वापस आना है, आपको हासिल करना है, यही अभी ये सोच रहे हैं। अभी आपसे अलग रह रह रहे हैं तो रह भी नहीं पा रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। पहले तो इनको यही लगा था कि आप इनकी लाइफ में रहें ना रहें इनको कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, लेकिन जब आप आपसे ये लंबे समय से अभी ऐसा है कि अलग हो गए हैं, हो सकता है सेपरेशन लंबे समय से ही चल रहा है, और कुछ लोगों का हो सकता है कि अभी अभी आप अलग हुए हैं, तो जो भी वजह ये इंसान अब रह नहीं पा रहे हैं और इनका यही है कि किसी भी तरह ये आपकी तरफ बढ़ जाएं, आपसे ये बात करना चाहते हैं। देखिए आपकी वॉइस को ये बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, इसलिए ये चाहते हैं कि आपसे कांटेक्ट करें, लेकिन ये डर भी रहे हैं। जो जिस तरह अभी आपका रवैया है ना, इनकी तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं, खुद में बिजी हो गए हैं, तो ये सब देखकर ये डर भी रहे हैं। इनको लगता है कि ये कांटेक्ट करना चाहेंगे आपसे, आपको कॉल या मैसेज करना भी चाहेंगे तो आप शायद रिसीव ही ना करें, या करेंगे तो किसी तरह से बहसबाजी हो जाए, या फिर ऐसा है कि आप बिल्कुल इनको कह दें कि अब आपकी ज़रूरत ही नहीं है, तो आप इनको रिजेक्ट कर देंगे, यही इनको डर है। ये अपनी अपने आप को देखिए हर्ट करना नहीं चाहते, ये अपनी इंसल्ट नहीं चाहते, खुद को ये हर्ट करना नहीं चाहते, अपने आप को ये खुश रखना चाहते हैं, और इनको यही डर है कि आप इनको हर्ट करेंगे। और काफ़ी ज़्यादा इनको अकेलापन महसूस हो रहा है, काफ़ी उदास और मायूस दिखाई दे रहे हैं। और थर्ड पार्टी के साथ भी ये भी हो सकते हैं कि ये अगर आपको छोड़कर थर्ड पार्टी की तरफ बढ़े थे तब ये भी थर्ड पार्टी में स्टक दिखाई देते हैं, और थर्ड पार्टी के साथ खुश तो है नहीं, वहाँ पर भी इनका कह दीजिए तो कुछ भी सही नहीं चल रहा है, इनका रिश्ता वहाँ भी ठीक नहीं है। थर्ड पार्टी फैमिली हो, चाहे इनके हस्बैंड या वाइफ हो, इनके अदर कोई रोमांटिक पार्टनर हो, चाहे जो भी यहाँ पर थर्ड पार्टी है, उनके साथ इनकी अभी बन नहीं रही है, तो वहाँ भी कुछ सही है नहीं, उसकी वजह से भी ये परेशान हैं। आपसे दूर हो गए इसलिए भी ये परेशान हैं और दुखी भी हैं। तो अभी बहुत ज़्यादा ऐसा है कि अकेलापन इनको महसूस हो रहा है, इनको आपके साथ की ज़रूरत है। और अभी ये आपके बारे में जानने की कोशिश कर रहे हैं, पता लगा रहे हैं कि आपकी लाइफ में आखिर चल क्या रहा है, क्यों आप इतना ज़्यादा बदल गए, क्या कोई आपको नया इंसान मिल गया, तो ये सब अभी ये पता लगा रहे हैं। और हो सकता है कोई आपके म्यूचुअल फ्रेंड्स वगैरह हैं जिनसे ये पूछताछ करते हैं, और सोशल मीडिया पर ये स्टॉक तो ये आपको करते ही हैं। देखिए जो आपके पर्सन है ये आपके साथ रीयूनाइट होना चाहते हैं, कोई इमोशनल ऑफर लेकर ये आपकी तरफ आते हुए नज़र आते हैं।
और अगर आप जानना चाहते हैं कि इंसान कब तक आपकी तरफ बढ़ेंगे, तो ऐसा है गाइस कि देखिए यहाँ पर सिक्स नंबर इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो हो सकता है छः दिन में या छः घंटे में या छः हफ्ते में ये इंसान आपकी तरफ बढ़ सकते हैं। सिक्स नंबर इम्पॉर्टेंट है। तो यहाँ पर तो न्यू बिगनिंग दिखाई देती है गाइस। तो आप पॉजिटिव रहिए, अपने पैशन को फॉलो कीजिए, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहिए और ख़ुद भी खुश रहिए, औरों को भी खुश रखिए। तो यही रीडिंग है आज की। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Okay, bye bye, take care, love you.